नमस्कार, मैं राजीव मिश्रा और आप देख रहे हैं local vocal का खास प्रोग्राम Ghaziabad मांगे मोर। जी हाँ, मैं आपको आपको बता दूं कि आज हम आपको ऐसे एक जगह लेके चलते हैं जिस जो कॉलोनी आज़ादी के महज चंद सालों बाद बसाई गई थी और आज़ादी के जो हमारा जो देश आज़ाद हुआ था उसको लेकर आज कितने साल हो गए ये आपको सब पता है, लेकिन हम आपको सिर्फ इसलिए बताना चाहते हैं कि महज आज़ादी के महज चंद सालों बाद बसाई गई इस कॉलोनी में अब तक कितनी समस्याएं हैं उनसे कराते हैं हम आपको रूबरू, दिखाते हैं क्या सीवर हैं, क्या समस्याएं वहाँ की, क्या सड़कें बनी हैं, मुद्दे वहाँ के क्या हैं। लोकल मुद्दों को फोकस करते हुए आज हम आपको लेके आए हैं Rameshwar Park Loni के डी ब्लॉक में। जी हाँ, ये डी-2 के नाम से ये कॉलोनी मशहूर है और डी-2 के निवासी हमारे साथ आए यहाँ बैठे हुए हैं, आर डब्ल्यू के मेंबर बैठे हुए हैं और यहाँ के जो स्थानीय निवासी हैं जो करीबन 20 से 30 साल पुराने रहे हैं, यहाँ के जो लोग रहने वाले हैं, उनसे जानेंगे कि आखिर कॉलोनी का विकास क्यों नहीं हुआ, क्यों आखिर कॉलोनी आज भी राजनीति की भेंट चढ़ी हुई है। जानते हैं उन्हीं के साथ। आप कितने साल से Loni में रह रहे हैं और क्या नाम है आपका?
मेरा नाम गोपाल राम सती है और मैं 89 से जो है यहाँ प्लॉट लिया था। 95 में मैंने मकान बनाया, तब से मैं यहाँ हूँ और आज तक यहाँ कोई विकास नहीं हुआ।
कॉलोनी कितने साल पुरानी है?
कॉलोनी तो जो है कम से कम अट्ठावन साल पुरानी है ये। अट्ठावन साल पुरानी कॉलोनी में आज तक कोई विकास नहीं हुआ। ठीक है जी।
वजह आखिर क्या?
वजह राजनीति।
तो हम ये कह सकते हैं कि राजनीति की भेंट चढ़ी।
बिल्कुल राजनीति की भेंट चढ़ी हुई है। हम जो है योगी साहब तक जो है पहुंच गए, योगी साहब को लिखा, आपके जो है डीएम Ghaziabad को लिखा, बीके सिंह को लिखा है जी, ये सभासद तुम्हारा जो है ये राजीव बंसल को लिखा, नंद किशोर गुजर को लिखा। आज तक कभी किसी ने कोई जवाब नहीं दिया हमको, कोई कार्रवाई नहीं हुई हमारी बात पर। और यहाँ के स्थानीय मुद्दे ये हैं, सबसे पहले जो है सड़क है, नालियाँ हैं, सीवर है, ये मेन मुद्दे हैं।
क्या क्या है यहाँ के स्थानीय मुद्दे?
ठीक है जी। न तो यहाँ आवागमन का साधन है, हम सारा कॉलोनी का पानी यहाँ पर भरा हुआ है, आप खुद देख सकते हैं कि भाई कैसे जो है हम लोग यहाँ गुजारा कर रहे हैं। महामारी फैलने का खतरा है यहाँ पर, कोई इंतज़ाम नहीं है सरकार की तरफ से, न नगर पालिका की तरफ से। नगर पालिका को कई बार लिख करके दे चुके हैं। विनोद बंसल जब यहाँ पर जो है वो थे चेयरमैन थे, उनसे सैंक्शन कराया हुआ ये खड़ंजा सड़क ये आज तक नहीं हो पाया। हम लोग कहाँ कहाँ नहीं गए, क्या क्या नहीं किया, वो जो है हम ही जानते हैं, परंतु हमारी बात को किसी ने नहीं सुना। ये आज तक राजनीति की भेंट चढ़ा हुआ है।
जी हाँ, मैं आपको बता दूं, राजनीति की भेंट चढ़ा हुआ है यहाँ का विकास। आगे जो हमारे साथ जो है, क्या नाम है आपका?
सक्षम त्यागी।
त्यागी जी, आप जो है ना, आप यहाँ क्या कैसे कब से आए और कैसे कैसे यहाँ पे पहुँचे?
तकरीबन एक साल हो गया है हमें यहाँ पर। पीछे हमारा स्कूल है, बच्चे आते हैं, बहुत दिक्कत रहती है बच्चों को आने में भी और ख़ासकर
आप यहाँ स्कूल चला रहे हैं, आपके यहाँ कितने बच्चे आते हैं, क्या वो बारिश में आपके स्कूल तक सीधे पहुँच जाते हैं?
बिल्कुल नहीं आ पाते, कोई भी नहीं आ पाता, बल्कि सभी परेशान हैं, खासकर पेरेंट्स जो हैं बहुत मतलब बार बार फ़ोन करते हैं, यही कहते हैं कि बस कैसे आएँ बच्चों को कैसे लाएँ। उल्टा हम मुझे खुद तक जाके कभी कभी बच्चों को लेके आना पड़ता था बारिश के मौसम में, बहुत पानी भर जाता है, बहुत दिक्कत रहती है।
देखिए, समस्याओं का अंबार। आप यहाँ कितने सालों से रह रहे हैं और क्या नाम है आपका?
सत्येंद्र यादव है जी, पंद्रह साल से रह रहे हैं जी। और
कितना विकास देखा इन पंद्रह सालों में आपने?
विकास तो ना के बराबर है जी।
क्या क्या समस्याएं हैं?
ये खड़ंजे नाली की है जी, बिजली की लाइट की है और जी मच्छर बहुत रहते हैं यहाँ पे। कोई भी दवाई छिड़कने का कोई भी इंतज़ाम नहीं है।
दवाई का कोई इंतजाम नहीं, मच्छर ज़्यादा हैं। क्या नाम है आपका?
जयपाल सिंह।
कितने सालों से आप रह रहे हैं?
बीस इक्कीस साल हो गए।
कितना विकास देखा आपने यहाँ?
विकास ज़ीरो परसेंट।
जीरो जीरो परसेंट विकास। संसद भवन के मात्र पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर बसा शहर Loni. क्या नाम है आपका?
मेरा मनीष शर्मा नाम है जी।
मनीष जी, कितने सालों से आप यहाँ रह रहे हैं और यहाँ के स्थानीय मुद्दे क्या क्या हैं?
हमें सात आठ साल हो गए जी। स्थानीय मुद्दे तो मुद्दे ही मुद्दे हैं यहाँ पे। सबसे बड़ी तो पानी की निकासी नहीं है, रोड ख़राब है, बिजली आती नहीं है, आती है तो बस सोचना पड़ता है कब आएगी कब जाएगी। तो सबसे बड़ी समस्या यहाँ पे रोड की है। रोड नहीं है, बिल्कुल कीचड़ हो जाती है, इतना बुरा हाल हो जाता है। बच्चे हमारा सबकी दिल्ली से सबसे पास का एरिया हमारा है, सारे एरिया डेवलप हो चुके हैं, केवल यही एरिया ऐसा है जो कि डेवलप नहीं हुआ है।
आज़ादी के इतने साल बाद भी आखिर Loni का एरिया डेवलप क्यों नहीं?
ये सब हमारी राजनीति है जी। यहाँ की राजनीति जो है सारी यही कहते हैं कि भाई जो है यहाँ क्या जो है उत्थान जो है कहीं ज़्यादा उसके है वहीं जो है उत्थान हो, बाकी यहाँ उत्थान ना हो। हम नाली के बगैर रह गए, सीवर लाइन हमारे यहाँ नहीं है, खड़ंजे हमारे यहाँ बिछे कहीं बिछे कहीं नहीं बिछे, गंदे पानी में रहते हैं। गंदे पानी में बच्चों को आना जाना जो है, बच्चे स्कूल जाते हैं, उनके बच्चों का आना जाना भी बड़ा मुश्किल होता है।
गंदे पानी में रहने को मजबूर। क्या नाम है आपका?
सोनपाल।
यहाँ के स्थानीय मुद्दे क्या क्या?
यहाँ तो बिल्कुल बेकार है, यहाँ से यहाँ पे गंदगी, कुछ कीचड़, कुछ ना कुछ यहीं पर ही आने जाने का।
कुछ न कुछ न कुछ यही है, कुछ न कुछ यही है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शिवेंदु है।
शिवेंदु, कितने सालों से आप यहाँ रह रहे हैं और क्या क्या मुद्दे आपकी नज़र में हैं यहाँ?
मैं यहाँ 2015 से आया हूँ।
और यहाँ पे तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। आपने राइट टू इक्वालिटी तो सुना होगा, लेकिन यहाँ पे शायद वो लागू नहीं होता है। यहाँ पे नाला नहीं है, स्वीवर नहीं है, बच्चे स्कूल जाते हैं, आते जाते हैं, रोड ख़राब है। किसी भी डेवलपमेंट में यहाँ पे सारे कॉलोनी का हो चुका है इस कॉलोनी को छोड़ के। तो डेवलपमेंट नाम की चीज़ ज़ीरो है यहाँ पे।
डेवलपमेंट की नाम की जो चिड़िया है वो यहाँ Loni में शायद दिखाई नहीं देती है, डेवलपमेंट ज़ीरो है। कैसे देखते हैं आप?
बिल्कुल कोई फैसिलिटी नहीं है, जगह जगह खड़ंजे नहीं है, नालियाँ जगह टूटी पड़ी है, गड्ढे, सीवर। मेन दिक्कत यही है, सीवर की प्रॉब्लम है, नालियाँ निकासी पानी कहीं नहीं है, कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, हर परेशानी।
पानी का निकास नहीं है, पीने का पानी शुद्ध नहीं है, यहाँ तक कि चलने के लिए सड़कें नहीं हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम यासीन है।
यासीन जी, ये कॉलोनी कितनी पुरानी है और आप यहाँ कब से रह रहे हैं और यहाँ के स्थानीय मुद्दे क्या हैं? एक लाइन में जल्दी जल्दी बता दीजिए।
तीस साल हो गए रहते रहते मैंने कोई भी चीज़ की कभी यहाँ कोई भी सुविधा नहीं देखी किसी भी तरह की। सारे आए दिन आए दिन आए दिन कोई ना कोई कुछ ना कुछ सारी नाली बत्ती खरंजे कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि आज तक भी गंदगी में रहते चले आ रहे गंदगी में रह रहे हैं।
गंदगी में रहने को मजबूर हैं Loni के block D, Rameshwar park block D के लोग। क्या नाम है आपका?
शिव जी।
क्या क्या है यहाँ के स्थानीय मुद्दे?
यहाँ तो कुछ भी नहीं है, सब कुछ है। <coughs> क्या कहना, ना पानी का निकास है, ना खरिंजा है, ना लाइट टाइम से आती है, ना पीने का पानी है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे।
कौन दूर करेगा इन समस्याओं को?
अब तो <coughs> हमारे देश के ही दूर करेंगे जो भी करेगा। बाकी तो यहाँ समस्या ही है, अभी तक कोई सुधार नहीं है।
आप क्या क्या नाम है?
विशाल।
क्या है यहाँ के स्थानीय मुद्दे?
यहाँ के स्थानीय मुद्दे हैं कि यहाँ पे लाइट नहीं आती सही से, सड़क नहीं बन पा रही सही से, और सब जगह का विकास हो रहा है, यहाँ का नहीं हो पा रहा हर गलियों का।
आखिर क्यों नहीं हो पा रहा है यहाँ Loni का विकास?
यहाँ का विकास इसलिए नहीं हो पा रहा क्योंकि यहाँ के लोग सही नहीं है, हर चीज़ को मतलब सही
जिम्मेदार किसे मानते हैं आप?
नेताओं को।
नेता जिम्मेदार। क्या नाम है आपका?
देवेंद्र सिंह पंवार। मैं
पवार साहब, कितने सालों से आप इस कॉलोनी में रह रहे हैं?
मैं अट्ठाईस साल से इस कॉलोनी में रह रहा हूँ और यहाँ पे मुद्दे की बात तो करो ही मत, यहाँ मुद्दे ही मुद्दे हैं हर चीज़ का। हम तो एक ऐसे उसमें हैं कॉलोनी में कि पूछो मत, ना हमारे यहाँ पे बच्चों के लिए स्कूल है, ना हमारे यहाँ खड़िंचे हैं, ना यहाँ हमारे यहाँ पानी, जो नगर निगम पानी भी देता है वो भी पीने योग्य नहीं है, जबकि नगर निगम उसका भी हमारे से शुल्क लेता है, वो भी पीने योग्य नहीं है। और खड़िंचे नाली तो है ही नहीं हमारे बच्चे।
यहाँ के पार्षद, यहाँ के नेतागण क्या कर रहे हैं?
ये सब सर बोर्ड के लिए आते हैं, ना परिषद नज़र आते हैं, ना कोई भी बोर्ड के बाद कोई भी यहाँ पे दिखाई नहीं देता। उनके पास जाओ तो वो हमें गोली पे गोली देते हैं, डेट पे डेट देते हैं। यहाँ पे कोई भी ना तो सरकार काम कर रही है ना नगर परिषद काम कर रहा है, कोई भी यहाँ पे कॉलोनी की वो देखने के लिए कोई भी नहीं आता।
जब वोट लेने आते तब क्या बोलते?
तब तो हाथ जोड़ते हैं, पैर पड़ते हैं कि हम करेंगे, उसके बाद कोई नहीं आता यहाँ
अब ऐसे लोगों को वोट देंगे?
मजबूरी है जी सबकी, इनको नहीं देंगे, ये बीजेपी को नहीं देंगे तो कांग्रेस वाले किसी न किसी को तो देना ही पड़ेगा ना।
मैं केवल नेताओं की बात कर रहा हूँ, किसी पार्टी की बात मैं किसी, सुनिए, मैं आपको बता दूं, मैं किसी पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उन नेताओं की बात कर रहा हूँ जो केवल आपसे वादे करते हैं।
हाँ, वादे तो सर वो भी तो पार्टी से ही जुड़े हैं, नेता भी तो हमारे पार्टी से ही जुड़े हैं, कोई नेता कहीं से तो आता नहीं है। हमारा लोकल आदमी तो बन नहीं सकता यहाँ पे ना, वो उसको कोई वो करता है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पंडित सुधीर ग्वाड़ी है।
सुधीर जी, आ, कितने सालों से आप यहाँ रह रहे हैं और यहाँ के क्या स्थानीय मुद्दे?
सर, सबसे पहले मैं आपका और आपके चैनल का हृदय से हार्दिक धन्यवाद करता हूँ कि जो आपके माध्यम से हमारी बात हमारे जनप्रतिनिधि और यहाँ की जो जनता है उन तक पहुँचाने का काम कर रहे हैं। और यहाँ पर तो सर बहुत बड़ी समस्याएं हैं। सबसे पहले 24 साल यहाँ पर रहते हुए हो गए और यहाँ पर आप देख रहे होंगे खड़िंजा की व्यवस्था नहीं है, जो सीवर लाइन है और भी ढेर सारी समस्याएं हैं, लेकिन मेन समस्या अभी हमारी सीवर लाइन और खड़िंजे की है। इसके लिए हमने बहुत प्रयास कर लिए, जितने भी जनप्रतिनिधि हमारे यहाँ पर हैं सबके पास हम चले गए, लेकिन सब जगह से हमें आज तक आश्वासन मिला और किसी ने उस पर अमल नहीं किया और हमारा कार्य अब तक हुआ नहीं।
जिम्मेदार कौन?
हमारे जितने भी जनप्रतिनिधि ने यहाँ पर जितने भी नेता लोग हैं वही इसके जिम्मेदार हैं।
ये यादव पार्किंग से सहारनपुर वाला रोड तक रास्ता इतना ख़राब हो रहा है, इसके लिए हम लेटर दे के सबको सभासद राजेश को ये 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 राजेश सभासद को दिया था, ठीक है जी, ये दिया था उसको चेयरमैन को, ये दिया था विधायक को, ये दिया था नगर पालिका को, और ये दिया था उसको
लेटर दिखाइए, हमारे कैमरे पे लेटर दिखाइए। चेयरमैन
चेयरमैन को। ये सारे विधायक दे के सारे परेशान हो लिए और नाप नाप देते हैं, जैसे एप्लीकेशन लगाते हैं नाप तो देते हैं पर लगता नहीं है।
कि जिम्मेदार कौन, आखिर कौन जिम्मेदार?
ये तो नेता लोग हैं जी, ये आपस में राजनीति परेशान है बस हम तो।
देखिए, जो कॉलोनी आज़ादी के मात्र चंद सालों बाद बसाई हो और उसका हाल अगर ये हो तो आप सोच सकते हैं कि उस कॉलोनी की स्थिति क्या रही होगी, जिसमें छोटे बच्चे अपने स्कूल नहीं जा पाते, बुजुर्ग माताएं जो छियासी साल की उम्र में भी आ, मीडिया के सामने गुहार लगाती हैं कि उनका कुछ भला हो सके। और कोई भी ऐसा जो है, मैं बता दूं आपको, कोई ऐसा नेता नहीं जिसको यहाँ के स्थानीय लोगों के द्वारा लेटर ना लिखा हो, चाहे वो विधायक हो, चेयरमैन या सांसद रहे हों, उनको लेटर लिखा गया, यहाँ के आरडब्ल्यू के द्वारा लेटर लिखा गया, लेकिन अगर स्थिति बताई जाए तो जस की तस। लोकल वोकल के लिए राजीव मिश्रा, Loni.